नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रांड जोती सीक्रेट मेश रासी वालों 30 जून को देव गुरु ब्रहस्पती अपने घर जा चुके हैं यानि धनू रासी में और अभी तक मकर रासी में नीच के हुए बैठे थे और थे सने देव के साथ अब यहा पर दोनों ही वक्री आवास्थाम में बैठे थे लेकिन अब यहां से निकल चुके हैं अब सने देव अपने घर में स्वतंत्र है बिलकुल अकेले हैं अब जो मरजी वो कर सकते हैं ऐसे में सने देव का वक्री होना अपने घर में अकेले होना यानि यहां 20 नवंबर तक पल में ही राजा बना देते हैं और दूसरे ही पल धरातल पर भी ला देते हैं तो जो गरह इतने पावरफुल हो और अकेले भी राजमान हो जाए वक्रिय अवस्था में बर्मांड में यानि कि यहां आप में इस रासी वालों आपके जीवन के बहुत सारे ऐसे राज जो यहा आपके जीवन में खुसियों से सराबोर करेगा वैसे तो छपड़ फार सफलताएं भी में देंगे और दसम भाव और एकादस भाव के आपके स्वामी होकर दसम भाव में केंद्र में विराजमान है जो कि कर्म का भाव है अब आप सबसे ज़्यादा लकी रासियों में से ए हैं क्योंकि जुलाई अगस सितंबर अक्टूबर नोवंबर बीस नोवंबर तक हर छेतर में सफलता मिले हैं आप जिसके हकदार हैं वो तमाम चीजे आपको देंगे उपर से देव गुरु बहस्पती भाग अस्थान पर केतू के साथ है यानि आपकी पूरी लाइफ ही अगसे कैसे आपके लाइफ में बदलाव लाएंगे और कैसे आप अफनी लाइफ को बहतर करें हमने आ आपको तमाम बाते बहतर की आज हम जानते हैं सनी देव के बारे में यहां हों लिए dwar Sun और यहां सनी देव वक्री तो चल ही रहे हैं अभ यहां से थोड़ी सी जो इसकिन की परेसानी आपको दे रहे थे देव गुरू बेस्पती सनी देव के साथ बैठ कर उसमें भी अब आपको राहत मिलेगी हलाकि मेहनत तो आप करेंगे लेकिन सफलता बहुत आसानी से अगर आप जॉब करते हैं तो यहां आपका पर्मोसन भी करेंगे और अगर आप अभी तक जॉब नहीं है आपके पास तो यकिन मानिए यहां आपके लिए यह वक्री सनी अकेले होकर आपके लिए फायदे ही फायदे आपको देंगे क्योंकि दसंभाव में बैठा हुआ वक्री सनी आपके जीवन में चीजों को एकड़म से बहतर करने को बेताब है आपको पिता का साथ भी इस समय दिलाएंगे हलांकि पिता और पुत्र का यहां सूरे सनी का बनता नहीं है लेकिन फिर भी आपको यहां जब है प्रसन अपने घर में अकेले तो यकिन मानिए सब कुछ देंगे बस यहां पर आपको ध्यान देना है आप कोई भी निरने लेते हैं अपनों से बड़ों का सलाह ले कर ले और एकड़म से एकसाइटेट होकर ओबर कॉन्पिडेंस में आकर कोई भी काम ना करें अपने क्रोध को अपने तक आने ना दे क्योंकि ये क्रोध कहीं आपको लॉस ना करा दे और आलस सिपन पर काबू बनाए रखें वैसे तो इस समय कोई भी निरने लेना हो सोच समझ कर लीजिएगा तो आपके लिए सनिदेव चारों तरब से आगे बढ़ने के तरक्की के रास्ते खोलेंगे और इस समय अब अब तक जो मानसिक तनाव था वो भी आपका समाप्त होगा तो यहां लापरवाही तो करने ही नहीं देंगे क्योंकि हर हाल में आपकी रक्षा करेंगे सनिदेव अब प्राकरम भाव में गोचर करने से आपके अंदर उत्सा भी बहुत ह करने होगा आप बिना डरे काम भी कीजिए और आपको आपके जो आपके पैरेंट से माता पिता हैं उनका साथ मिलने के साथ यहां पर बिदेश से लाप करवाएंगे वहना कि थोरे बहुत खर्चें होंगे लेकिन यह सपनों के ऊपर होंगे आपके सपनों को साकार करने के यानि यहाँ पर सनी देव महराज जिसके आफ़कदार हैं सब कुछ दे रहे हैं खासकर जो विद्यारती हैं उनके लिए बहुत अचा वक्त है और उपर से सस नामक महापुरूस राजयोग बना कर चल रहे हैं और वक्तरी सनी जीवन में जब देने पर आते हैं तो सब कुछ दे ही देते हैं वैसे अभी तक जो बिजनस में आपको लॉस हुआ था एक बार फिर से वो रिकवरी होगा नौकरी चली गई थी तो अब नौकरी की आपको प्राप्ती भी होगी और यहां किसी कारण बस मान सम्मान खो गया था तो वो भी मिलेगा करियर के घर में हैं तो सब कुछ बेटर ही करेंगे क्या करें ज़्यादा कुछ नहीं रोज साम में ओम संग्सने चलाए नमा का जब करें आपके लिए अच्छा होगा देव गुरु ब्रस्पती भी किरपा बरसा रहे है उसके बारे में हमने आपको बताया है अब यह तमाम उपाय करते रहे और फिर अपनी लाइफ को आप एकदम से बदलते हुए देखें तो अच्छा वक्त है इसका फायदा आपको उठाना चाहिए फिलाला हम आपसे बिदा लेते हैं जिन्दगी में इमांदार बने रहें क्योंकि कर्म के देव सने देव कर्म फल दाता है तो कर्म करने से मत पीछे हटिएगा जितने ज़्यादा मेहनत करेंगे समय अच्छा है तो मेहनत जरूर करना चाहिए क्योंकि अच्छा वक्त जब निकल जाता है तो मेहनत करने के फायदे उतने नहीं होते इसलिए जब भी गोचर में वक्त अच्छा चले तो मेहनत करते रहें यह मस्त सोचे कि इसका फल आपको क्या मिलेगा बस यह सोचे कि आपको काम है आपको करना है और फिर देखें कैसे आपको इसके positive result मिलते हैं तो आप लगी हैं आपको मुवारक फिलालम आपसे भी दालेंगे हरहर महादेब धन्यवाद